गाइज ऑस्ट्रेलिया वुमेन और साउथ अफरिका वुमेन के बेच इस वुमेन्स टी ट्वन्टी वर्ल्ड कप का जो फर्स सेमी फाइनल मैच के ले जाने वाला है मतलब गाइज ऐ यू डबलू वर्सेस ऐसे डबलू के बेच जो मैच होगा उसके बारे में आपको इस वीडियो में पूरे इन्फॉर्मेशन देने वालो गाइज आपको बताएंगे इस वीडियो में कि आउस्टेलिया वुमेन और साउथ अफरीका वुमेन्स के इस मैच में क्या प्लेइंग 11 रहने वाली है क्योंकि हाई प्रेशर वाला मैच होगा और आपको पताए आउस्टेलिया वुमेन्स काफी जादा स्ट्रॉंग है तो हर कोई जो टीम बनाएगा उसमें आउस्टेलिया वुमेन्स के प्लेइर्स को जादा रखेगा बट आपको ऐसी गलती नहीं करनी है क्योंकि साउथ अफरीका वुमेन्स ये अच्छी फाइट दे सकता है और आपको बता दू इस वाले मैच में साउथ अफरीका वुम का देख लेना और इस वाले मैच में सबसे बड़ा कन्फीजन जो है वो कप्तान का सेलेक्शन करना है तो वो भी आपको इस वीडियो में पता लगेगा इसलिए पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है कहीं भी स्किप आपको नहीं करना है क्योंकि हर पार्ट वीडियो का होने वाला है तो AUW वर्सेज SAW फर्स सेमी फाइनल मैच खिला जाएगा दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट इस्टेडियम दुबई में और दुबई का पिछ गैस कैसा होने वाला है वो भी अपन अभी देखेंगे गाइद मैं आगे बढ़ू उससे पहले एक काम आपको पक कर दीजिए और बैल आइकन की घंटी दबा के ओल दबा दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अप्लोड करूं आपके पार नौटिविकेशन पहुंचे और आप सबसे पहले आके वीडियो देख ले क्योंकि हर मैच की आपको अगर डिटेल इंफॉर्मिशन चाहिए तो ब मैं यूट्यूब पे कवर नहीं करता बट उसकी टीम भी आपको टेलिग्राम पे मिलेगी वह भी बिल्कुल फ्री में वह भी मैं खुद प्रोवाइट करूंगा तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है बस आप क्लिक यह टेलिग्राम नाम से आपको एप मिलेगी और वहां पर आपको सर्च करना है मेरा चैनल लिंक से आप जाओगे आप सीधे जॉइन हो जाओगे पक्का आपको जॉइन कर लेना है बात करते हैं और साउथ अफ्रीका वुमेंस की क्या प्लेइंग 11 इस वाले मैच में रह सक करें इसके बाद इसके बाद इसा पैरी पी लिच्फिल ड्रैसी ब्राउन फिर गार्डनर जोर्जिया वरहम ताइला एंसी ग्राथ एनाबल सोफी मॉनिलैक्स और मेगान इसकट पर आपको एक चीज़ क्लियर कर दो हैली मेरे साब से कन्फरमेशन खेलेगी खेलेगी ग्रै सबसे बड़ा प्रशन उठता है कि इस वाले मैच में रख रहे हैं जो आपको स्मॉल लीग प्लस ग्रैंड लीग दोनों में अच्छी विनिंग कराके दें तो यह चीज़ आपको इस वीडियो में पता लगेगी हर प्लेयर का इंफॉर्मेशन आपको मैं दूंगा इसलिए पूरा वीडियो देखोगे हर चीज़ आपको समझ में आ जाएगी बिलकुल डिटेल में अब देखिए गई ऑस्टेलिया वुमैन और साउथ अफरिका वुमैंस के इस वाले मैच में जो बॉलर ऑल रॉंडर्स है इन में से अपने को किसको प्राइटी देनी चाहिए हमेश प्राइटी नोग काफी अच्छी फॉर्म में चल दिया खास तोर से सोफी मॉनिलैक्स और एनाबल की फॉर्म तो जबरदस चल दिया मैक्सिमम मैंचे इसमें विकेट निकाल दिया रिमेनिंग ओवर मेगान इसकर्ट गार्डनर मैंसी ग्राथ और ड्रैसी ब्राउन कर सकती है और जो दैत की बॉलिंग है जो 15-20 वाली वह गार्डनर और मेगान इसकर्ट कर सकती है तो बट मेरे इसाब से इस वाले मैच में जो इंपोर्टेंस आपको जिस बॉलर को देनी है वह जब मैं आपको बॉलिंग सेक्शन आएगा तब बताऊंगा साउथ अफरीका वुमे कि दुबाई जहां पर यह मैच हो रहा है यहां का पिच कैसा है तो आपको बता दू गई इस वाले वैन्यू पर अभी तक 11 मैच हुए है ठीक है और 11 में से जिस टीम ने पहले बैटिंग किये उसने पाच जिसने बाद में बैटिंग किये उसने 6 और एवरेज इसको आप द साइड है साउथ उफरिका वुमैन हो सकता है 150 के अंडर अंडर ही आउट हो जाए और बाकी पिच रिपोर्ट में आप देख सकते हैं इस वाले पिच पे बैट्समैन बॉलर्स को सपोर्ट है और इस पीनर्स को तो एक्ष्टा सपोर्ट मिले गए मिलेगा क्योंकि करता लगेगा किस तरीके का पिच हो सकता है 6 अक्टूबर 24 to सक्कॉठ्ट्रेशूइस स्कॉट्लेंड वुमन बस्तिंडेज ओमन के बिच इंडिया बनाथ इंडर्सम혐न ने एक सो एक बना के मैच को विं किया इस वाले मैच वाप पाश्ट बॉनर्स मिले तो पिनर्स को साथ मिले 9 October को मैच हुआ इंडिया वुमेन शिलंका वुमेन के बीच इंडिया वुमेन ने 172 बनाए पहले बैट करके शिलंका वुमेन 90 बना पाया इस वाले मैच हो भी आप देखे इस पीनर्स को 5 पेसर्स को 5 और 9 October को मैच हुआ साथ अफरीका वुमेन स्कॉत लेंड़ वुमेंन के बीच इस वाले मैदान पर जो टीम पहले बैटिंग करती है उसको फायदा बहुत जब ज़्यादा मिलता है तो टोस बहुत ज़्यादा मैटर करेगा अगर साथ अफरीका पहले बैट करेगा तो ऑस्टेलिया को भी दिक्क सब्सक्राइब कर देना इसके बाद आएगा माइवन सर्किल एप्लिकेशन पर इस वाले मैच वे मेगा ग्रैंड लगी हुई है और उस मेगा ग्रैंड लीक को अगर आप जॉइन करते हो तो आपको बहुत सारा फायदा होने वाला है क्योंकि यहां की जो मेगा ग्रैंड लीक पर रैंक वन जो आता है उसको पता है क्या मिलता है उसको मिलता है एक करोड रुपए का first price अब एक करोड रुपए अगर आपको चाहिए तो आपको entry face देनी पड़ेगी 49 रुपए से 49 रुपए एक टेम के ठेक है बट आप भाई का वीडियो देख रहे हो तो आपको offer मिलेगा का offer क्या है इसी वीडियो के description में comment section में मैंने सबसे top पे my 11 circle app का link दिया हुआ है उस link से जाके आप application को download करिए उसके बाद आपको ये वाला match open करना है open करने के बाद आप देखोगे कि जो 49 रुपए के mega जो औरो को दिख रही है वो आपको किवल एक रुपए में दिख जाएगी और उसमें भी past team का offer है मतलब किवल 5 रुपए लगा के past team के साथ आप mega join कर सकते हो जहां पर rank 1 पर 1 करोड है और यह नई users के लिए offer है तो अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा हो मोश्टी लोगों ने कर रखा है my 11 circle app को तो अपने friend, relative, parents उनके mobile लेजिए उससे जाके register करके join कर लेना फायदा उठा लेना शांदार offer है ऐसे बार-बार नहीं आता तो फायदा पक्का उठाना है साथ में यहाँ पे जब आप deposit करोगे तो भाई का code यूज़ करना है expert 12 EXPERT12 यह code डालने से क्या होगा आप जितना amount deposit करोगे उसका 20% आपको extra मिल जाएगा मालो आपने 200 deposit किया तो 240 500 किया तो 600,000 किया तो 1200 तो यह भी बहुत अच्छा फायदा है तो फायदा उठा लेना मेरे बाई और 1500 रुपे का bonus तो आपको मिली जाएगा अब बात आती है सबसे पहले विकेट कीपर section में से किसको पिक करें तो देखिए बैत मुनी तो आपको दिखी रही है साथ में ऐली साहली भी खेलते हूं दिख सकती है और एली साहली का record भी बहुत अच्छा है अगर खेलती है तो definitely pick करना बाकि नहीं खेलती है तो बैत मुन की सबसे अच्छी खासित का है पता है जब यह साउथ अफरेका वुमें के अगेंस खेलते हैं इसका record बहुत अच्छा रहता है एपरोक्स पचास के आसपास का एवरेज है और लास्ट चार मैचों में आप देखें दो चालिस त्यालिस टी टी में आप देख सकते हैं एपर पर्सेंट टीम में रखना और अगर एली सा एली खेलती है तो इसके को भी में अपन रखेंगे टीम में ठीक है यह भी काफी अच्छे पिक होने वाले हैं इसके बाद बात करते हैं ऑस्टेलिया वुमेंस की बैटिंग सेक्शन की कि ए यू डबलू की तरफ से अपन इस वा पर्फोमेंस निकल के आ रही है अगर आप सोच रहा है जब भी टीम को जुरत होती है यह प्लेयर ऐसी हमेशा फॉर्म में आती है एक अच्छी ऑल राउंडर है और लाश्ट मैच वे बातीस रन उससे पहले नौरन प्लस एक विकेट ठेक है इसके अलावा यहां पर आप द देख सकते हैं इसका इगत इसका है और अभी थोड़ी सी पर्फोमेंस इसकी डाउन हुई है अगर आप देखोगे अभी लास्ट तीन चार मैच से उतना अच्छा करनी रहे जिस तरीके की यह प्लेयर है लास्ट तीन मैच वे पन्रा ठारा नौ और ग्रैस हैरिस देखिए अगर हो सकता है अगर एली सा एली ना खेले तो यह ओपनिंग भी कर सकती है क्योंकि लास्ट मैच पे 40 रंके इसने बहुत अच्छी बैटिंग की थी और काफी अच्छी प्लेयर है तो अगर एली सा एली नहीं खेलती और ग्रैस हैरिस ओपन करेगी तो ही मैं इसको टीम में लूँगा अधरवाइस नहीं लेने वाला ग्रैस हैरिस को तो यहां से जो आपके लिए बड़िया पिक है वो है पैरी एम से गरात और ग्रैस हैरिस हैरिस का मैंने बता दिया है कब लेना है एली सा पैरी के बारे में बता दू एजे बैट्समेन ही टीम में रखना है एजे यह विकेट नहीं ले रही है बालिंग कर आ χिए और एम से गषण ह्रात विकेटक में हैं बालिंग करा दें बैटिंग तो अच्छी करती है तो बड़ा मैच और काफी अच्छा कर सकती है साउथ अफरिका वुमेंस की बैटिंग सेक्शन में सबसे पहला नाम आता है लॉरा वुलफर्ट और टी ब्राइट्स का यह दोनों इनकी ऐसी प्लेयर है अपने दम पर मैच जिता देती है उस लेवल के प्लेयर है वुलफर्ट ओपन करेगी ब्राइट्स ओपन करेगी दोनो लिग की टीम मना रही हूँ या फिर स्मॉल लिग की यह दो प्लेयर आपकी टीम में होनी चाहिए टी ब्राइट्स प्लस लॉरा वुलफर्ट दोनों काफी अच्छी प्लेयर है अटेकिंग प्लेयर है और यह बोश जो की नंबर चार पे खिलेगी यह भी गाईस टी टुए तो कहीं ना कहीं में आपको जब ही कह रहा हूं साउथ अफरीका वुमैन को हलके में लेकर नहीं चलना है अच्छी फॉर्म वाली टीम है और बैटिंग सेक्शन खास तोड़ से अच्छी फॉर्म में तो तीनों प्लेयर काफी अच्छी है मैंने अपनी फाइनल टीम में किस अच्छे पेक हो जाती है क्योंकि बैटिंग बालिंग अच्छे से करती है और फॉर्म भी आप देख सकतेproblem य हर मैच में यह बहुँ निकाल दी है और एणाबल की फॉर्म भी आपसे जबरदस फॉर्म में चल दी है बॉलिंग लाइनप में जब भी आती है मैच फस्ता ही आती है विकेट निकाल के देती है और बॉलों में मिक्षरन बहुत अच्छा करती है तो यहां पर आपके लिए दो आल रांडर्स को तो टीम में रखना बहुत जरूरी है एक तो गार्डनर और एक पक्का से रख लेना कोई भाई में मत करना बहुत ही इंपोर्टेंट चॉइस है साउथ अफ्रिका वुमेंस के पास बर बर के बढ़े बर बर के है और आपको किसको रखना है इस बाल्टी में से कौन सा पानी लेना है वो मैं बताता हूं एम कैप लास्ट दो मैचों में ती प्रिविशन निया रहा लेर क्लास है सी ट्राइन जो की स्पीनर है इसकी फॉर्म ठीठ ठाक चल दी है मेरे इसाफ सो उतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट मत दीजिए क्योंकि आप देखें टी ट्वुन्टी में 76 मैचों में खाली इसको 32 मिले और बैटिंग से भी कुछ खास नहीं कर दी तो इनके पास option बहुत सारे है पर फॉर्म उतनी अच्छी नहीं इसलिए मैं आपको कहता हो इनके बैटिंग सेक्शन वाले प्लेयर्स को रखो टीब राइट्स को रखो एम कैप को रखो काफी अच्छी है तो यहाँ पर आपके लिए हैं लॉरा वुल्फर्ट सौरी बैटिंग सेक्शन में एम कैप आपके लिए काफी अच्छी चॉइस है और दूसरी चॉइस आप सुन लिए उसके साथ जा सकते हो यह कई ना कई मेरे साफ से एक बैटर प्लेयर है अब बालिंग सेक्शन की बात करते हैं ऑस्टेलिया वुमेंस की बालिंग में दो न और मॉनिलैक्स को पका टीम में रख लेना काफी बैटर प्लेयर है आपको अच्छा पॉइंट स्कोर करा के देगी और अगर मैं साउथ अफरिका वुमेंस की बात करूँ तो एक हाका और एंडी मालबा है एन मालबा को एक मैच में जरूर चार विकेट मिलेते बट उसके ल अब जैसे बैत मुनिका एम कैप के अगेंस में थोड़ा रिकॉर्ड खराब है दो बार आउट कर चुकी है बैत मुनिका और एक गार्डनर को एक हाका एक बार आउट कर चुकी है तो यह थोड़ा सा आप यहां पर कंसिडर कर सकते हो और चैन्ज करेंगा मुझे तो लगता निया कोई नीड है और चैन्ज करने की अच्छा खासा परफोर्मेंस ने कलके आ रहा है बाकिए के खोगा तो एनिला किंग है किम गार्थ है टायला है ड्रैसी ब्राउन तो अल्रेडी चैन्ज हो चुकी है अब गाई देखे मैंने आ पाइनल टीम बनाई है वह अपन देख लेते हैं उससे पहले माई 11 सरकील अब को अगर आप लोगों ने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो मेरे भाई वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमें सबसे टॉप पे लिंक पिन क्या हुआ है बस क्लिक करके डाउनलोड करना है डा आपको क्या करना है डिस्क्रिप्शन और कमेंट वाले लिंक से डाउनलोड करके जॉइन करना है तो फाइदा सभी उठा लेना अगर नहीं उठाया है पक्का से क्या टीम बनाई है माई 11 सरकील एप विकेट कीपर में रखा है बैत मुनी को काफी अच्छे चॉइस है बैट प्लस बॉलिंग दोनों साइट से पर्फॉमेंट दे सकती है और दाउंडर में कैप गार्डनर और शटर्डेंड यहां पर यह तीनों को रखा है एनाबल को गार्डनर को रहम कैप को तीनों काफी अच्छी है यहां पर आप सुन लिए उसको भी रख सकते हो यह भी काफी अच्छी प्लेयर साबित हो सकती है अफ्रीका की और एक जोर्जिया वरहम को अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो ऑस्टेलिया वुमेंस की तरफ से बॉलिंग में रखाए मेगान इसकर सोफी मॉनिलैक्स और एन मालबग कप्तान वाइस कप्तान का देखे डिपैंड अगर वह पहले बैट करेगा तो मैं मुनि को कप्तान कर सकता हूं अगर वह बात में कहलेगा तो फिर गार्डनर मेरे साब से काफी अच्छी चॉइस हो जाएगी और वाइस कप्तान फिर आप मूनि को या लौरा वुलफट को भी कर सकते हूं बाकि फाइनल अपडेट आप आप सभी बाई महाँ पर अपडेट मिल जाएगा तो ऐसे डबलू फुल मैज डिटेल प्रिव्यू गाइद है खतम होता है और आज के इस वाले मैच का फ्री गिववे का प्रशन है कौन सा बैट्समेन इस वाले मैच में सबसे ज़्यादा रन बना सकता है आंसर आप ठेक है भाई यो आद आप सच्छेकाल और नमस्ट